What's going on my loveliest and dearest people out there? Welcome to Padhle Tenthies। और आज फिर से स्मार्ट बोर्ड के ऊपर वीडियो चल रहा है। अब तुम से बहुत से लोग बोले भैया सेम टी शर्ट बना दिया, सेम टी शर्ट बना दिया, तो कोई बात नहीं भाई, सेम टी शर्ट कंटेंट दूसरा है, चैप्टर दूसरा है ना। तो कुल मिला के आज हम करने वाले इकोनॉमिक्स का अगला चैप्टर जो कि है Sectors of Indian Economy. बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही सिंपल सा चैप्टर है, इसमें कोई ज्यादा लोड है ही नहीं। मैं जो एग्जांपल बताऊंगा बहुत सिंपल रहने वाला है और सबसे अच्छी बात टर्म वन में आने वाला है, तो एमसीक्यू सेंट्रिक रहने वाला है चैप्टर। उसके अलावा इस चैप्टर का जो स्निपेट्स है वो स्पॉटिफाई पर अपलोड है। जिन लोगों को नहीं पता स्निपेट्स क्या होता है, हाँ, पढ़ ले स्निपेट्स या फिर स्निपेट्स पढ़ ले जो है वो वहां पर तुमको स्पॉटिफाई के ऊपर या फिर और जो बड़े स्ट्रीमिंग स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म्स है, एप्पल पॉडकास्ट हो गया या फिर गूगल पॉडकास्ट हो गया, तो वहां पर तुम लोगों को ये पॉडकास्ट देखने को मिलेगा जिसमें कुछ छोटा सा ऑडियो रहेगा, बट उस ऑडियो के अंदर पूरे के पूरे चैप्टर का एक सार कवर्ड है। तो अगर तुमको कुछ देखने का मन नहीं कर रहा है, फिर तुमको ऐसे लेजी बैठे रहने का मन कर रहा है, फिर बस ऐसे आलस आ रहा है, तो कान में हेडफोन्स लगाओ और उसको सुन लो, मजा आ जाएगा तुमको, बहुत अच्छा लगेगा, आई आई गारंटी अच्छा लगेगा तुमको। तो welcome to Padhle Tenthies. Before starting the session, अगर तुम लोगों को नहीं पता है कि इसके नोट्स डाउनलोड कहां से करना है, तो तुमको पढ़ले डॉट इन के ऊपर नोट्स देखने को मिल जाएंगे और साथ में इसके जो एमसीक्यूज है ढेर सारे वो भी पढ़ले डॉट इन वेबसाइट के ऊपर आ गए होंगे या आ रहे होंगे, क्योंकि इट इज अंडर प्रोसेसिंग। तो मेक श्योर कि तुम वो भी चेकआउट कर लो। अगर तुम लोगों ने अभी तक Instagram के ऊपर पढ़ले डॉट इन को फॉलो नहीं किया तो मेक श्योर जाके अभी के अभी फॉलो कर लो भाई, क्योंकि बहुत सारी अच्छी चीजें आती है। अभी फ्रेंडशिप डे की भी अच्छी पोस्ट आई थी, ठीक है, जो अभी गया थोड़े दिन पहले, तो पढ़ले डॉट इन को फॉलो कर लो। साथ में अगर मुझे फॉलो नहीं करते हो तो भाई मुझे भी कर लो, मतलब है ना, थोड़े अच्छे अच्छे बिहाइंड द सीन्स वगैरह मिल जाते हैं, थोड़ा सा मस्ती मजाक हो जाता है वहां पे। और बाकी एट the rate कौन पुराना यूजर नेम है। उसके अलावा अगर तुम लोगों ने मेरे Telegram group, Telegram channel join नहीं किया है तो इसको भी ज्वाइन कर लो फटाफट, पढ़ले नाइन्थ एंड टेंथ के नाम से है, तो इसको बहुत जितनी जल्दी हो सके इसको ज्वाइन कर लो, बहुत मजा आने वाला है क्योंकि इसके अंदर भी कुछ कुछ अपडेट्स आते रहते हैं। और मेक श्योर भाई कि पढ़ले टेंथीज को SUBSCRIBE कर दो अगर अभी तक नहीं किया है तो हमको इसके माइलस्टोन सारे तोड़ने हैं, जो भी नियरेस्ट पॉसिबल माइलस्टोन है उसको जल्दी से जल्दी हम कवर करने वाले हैं। तो मेक श्योर कि पढ़ले टेंथीज को SUBSCRIBE करके, और भाई एक चीज सुनो मेरी बात ध्यान से, बेल आइकन जरूर प्रेस करना, ठीक है, क्योंकि बेल आइकन प्रेस करोगे तो नोटिफिकेशन आएगा, क्योंकि यहां पर अब लाइव स्ट्रीम्स भी आ रही है। तो कुल मिला के अथा कंटेंट तुम लोगों को इस चैनल पे प्रोवाइड करवाया जाएगा। चलो बहुत बढ़िया, तो अब आते हैं, हम आते हैं चैप्टर के ऊपर, ठीक है। नमस्कार, चैप्टर पढ़ेंगे Sectors of Indian Economy. इसका कहने का मतलब क्या है, बहुत सिंपल सी चीज है। देखो Indian Economy समझो, देखो प्यार से समझते हैं, ठीक है। देखो Indian Economy है ना, sectors of Indian economy. Sectors मतलब क्या होता है, हमने पढ़ा है भाई, देखो वो सर्कल्स पढ़ा था हमने, उसके अंदर सेक्टर्स क्या होता है, अलग अलग पार्ट होते हैं। जब हमने सर्कल कैसे पिज्जा ऐसे काट दिया तो ऐसे अलग अलग पार्ट बन गए। तो हमको अब Sectors of Indian Economy देखना है कि भाई सेक्टर्स Indian Economy के क्या क्या सेक्टर्स, मतलब कहां कहां से इकोनॉमी कैसे कैसे ऑपरेट हो रही है, क्या क्या अलग अलग सेक्टर्स है, बस इस चैप्टर के अंदर वही देखना है। और अथा आसान चैप्टर है, बिल्कुल लॉजिकल है, बचपन से सुनते आ रहे हैं वही सारी चीजें हैं, और थोड़ा थोड़ा जो मैं तुमको बताऊंगा आ जाएगा। तो सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज, तो देखते हैं क्या क्या there are, what are the sectors of Indian economy. चलो बहुत ही बढ़िया, ये देखो सिंपल सी चीज है, है ना। अरे भैया ये क्या इतना सारा लिख दिया, नहीं नहीं कुछ नहीं, सिंपल सी चीज है। देखो Sectors of Indian Economy. तो बेसिकली हमने आज तक जीवन में क्या किया है, पढ़ने लिखने के मामले में क्या किया हमने, हर किताब के अंदर क्या किया हुआ है, हर चीज को अलग अलग टाइप्स में डिवाइड कर दिया, ठीक है, अलग अलग क्राइटेरिया में डिवाइड कर दिया कि ये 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 ये, ठीक है। तो क्या होता है बेसिकली हमने अलग अलग on the basis of different things हम हर चीज को अलग अलग तरीके से क्राइटेरिया वाइज या फिर ऐसे कैटेगराइज कर देते हैं कि भैया ऑन द बेसिस, जैसे कि अगर मैं हूं तो एक व्यक्ति तो मैं अकेला ही हूं, है ना, मैं प्रणय मतलब प्रणय। अब on the basis of academic performance मेरा जो क्राइटेरिया है वो अलग हो सकता है कि मुझे ए प्लस ग्रेड आ रही है, ए आ रही है, बी आ रही है, बी प्लस आ रही है, फिर ई आ रही है, ठीक है। On the basis of sports मेरा अलग क्राइटेरिया हो सकता है कि मैं स्पोर्ट्स में अच्छा हूं, किसमें अच्छा हूं, फुटबॉल में, क्रिकेट में, किसमें अच्छा हूं। On the basis of behaviour क्या हो सकता है कि मैं मस्ती खोर हूं या फिर मैं चुपचाप बैठने वाला, इंट्रोवर्ट एक्सट्रोवर्ट क्या हूं। तो बेसिकली व्यक्ति एक ही है, <laughs> ठीक है, पर इसके अलग अलग तरीके से हम इसको कैटेगराइज करते हैं। तो ऐसे ही Sectors को हमने मेजरली काफी सारी चीजों में हमने वो कर रखा, बट अगर मेजर मेजर बात करूं तो सबसे पहले on the basis of economic activities, तो अलग अलग Sectors of Indian Economy को हमने पहली बात तो on the basis of nature of economic activities, कि नेचर क्या है एक्टिविटीज का, पहला ये क्राइटेरिया है। दूसरा क्राइटेरिया on the basis of employment condition, और तीसरा है on the basis of ownership. बहुत सिंपल सी चीज है, लोड नहीं लेना, बिल्कुल लोड नहीं लेना। पहले हम ये पढ़ेंगे, फिर हम ये पढ़ेंगे, फिर हम ये पढ़ेंगे, मतलब ये, ठीक है। तो देखो on the basis of economic activities क्या क्या है, पहले थोड़ा सा थोड़ा सा एक जिस्ट मिल जाए हमको चैप्टर का कि इसके अंदर क्या क्या है। तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज के ऊपर आता है primary sector, secondary sector, tertiary sector है। भैया ये सब क्या है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी, सब क्या चीज। अच्छा, इस वीडियो के अंदर हो सकता है बहुत सारी जगह ऐसा लिखूं वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री। अगर तुम लोगों को कोई भी व्यक्ति लिखते हुए दिखता है तो इसका मतलब ये होता है वन डिग्री का मतलब होता है प्राइमरी हमेशा, ठीक है, जैसे कि प्राइमरी हर चीज में प्राइमरी, टू डिग्री मतलब सेकेंडरी और थ्री डिग्री मतलब टर्शियरी। हालांकि इसकी जरूरत नहीं थी, बट मैंने थोड़ा सा ज्यादा ज्ञान बांट दिया है, तो अगर तुम लोगों को कभी इस ज्ञान की जरूरत पड़ जाए तो थोड़ा सा जागरूक हो जाना, ठीक है। तो primary sector, secondary sector, tertiary sector. अब देखो प्राइमरी सेक्टर नाम से क्या समझ में आ रहा है, प्राइमरी मतलब बहुत, मतलब जरूरी, मतलब जरूरी तीनों ही है, बट प्राइमरी मतलब कि the start of anything is here, ठीक है। जैसे अगर हम स्कूल की बात करें तो स्कूल के अंदर ऐसा होता है कि हम पहले प्राइमरी क्लासेस में आते हैं, ठीक है, फिर हम थोड़े आगे क्लासेस बढ़ते आते हैं, तो वैसे वैसे चल रहा है। तो प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी। प्राइमरी के अंदर क्या कहते हैं, बेसिक चीज है, बेसिक, बेसिक मतलब क्या, एग्रीकल्चर, ठीक है, फार्मिंग, फिशिंग, तो ये सब चीजें क्या है, ये बिल्कुल नेचर से हमको मिल रही है, ठीक है, बिल्कुल फंडामेंटल चीज है। जैसे एग्रीकल्चर है तो एग्रीकल्चर हमको नेचर से मिल रहा है, तो बेसिक फंडामेंटल। चलो अभी थोड़ा थोड़ा फंडामेंटल ऊपर ऊपर से आइडिया दे रहा हूं, ज्यादा डिटेल में नहीं बता रहा हूं, ठीक है। फिर सेकेंडरी, सेकेंडरी मतलब ये जो हमने करे, इसको हमने बना लिया, ठीक है, जो जो जैसे मान लो हमको आटा है, तो लेट्स से सबसे पहले जैसे मान लो वीट है, या क्या बोलते हैं वीट को, गेहूं बोलते हैं हिंदी में, तो हमने मान लो कि गेहूं को हार्वेस्ट कर लिया। अब अब हम क्या करेंगे, अब अगर हमको उससे बिस्कुट बनाना है, क्या बनाना है, बिस्कुट या बिस्किट, जो भी तुम बोलो, बिस्कुट बोलते हैं, बिस्कुट में फील आ रही है, तो अगर हमको उससे बिस्कुट बनाना है तो बिस्कुट बनाने के लिए हम क्या करेंगे, उसको मैन्युफैक्चर करेंगे। उस वीट को कहां लेके जाएंगे, उसको हम फैक्ट्री में लेके जाएंगे, ठीक है। तो वो क्या हुआ, सेकेंडरी सेक्टर हुआ, मतलब प्राइमरी गुड क्या था हमारा, वीट, है ना, तो प्राइमरी हो गया। फिर वहां से हमको गुड, वहां पे प्राइमरी गुड से हमने कुछ उसको प्रोसेस करके, उसमें कुछ तोड़ मरोड़ के, कुछ ऐड सब्ट्रैक्ट करके हमने एक प्रोडक्ट बनाया, प्रोडक्ट बनाया बिस्कुट, तो बिस्कुट आ गया सेकेंडरी सेक्टर के अंदर। और अब उस बिस्कुट को हमको अपने घर तक लाना है, तो जो ट्रक के अंदर बैठ के वो बिस्कुट आ रहा है वो क्या हो गया, ट्रांसपोर्टेशन। अब ये एक जरूरी चीज होगी जो कि इन दोनों को लिंक कर रही है, है ना, तो ये हो गया टर्शियरी सेक्टर। तो बेसिकली प्राइमरी सेक्टर क्या क्या होता है, एग्रीकल्चर वगैरह, है ना। सेकेंडरी सेक्टर क्या क्या होता है, मैन्युफैक्चरिंग वगैरह, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग हो गई, या फिर फैक्ट्रीज वगैरह, ठीक है, छोटे जो भी फैक्ट्रीज वगैरह होती है वो सब सेकेंडरी सेक्टर में आते हैं। और टर्शियरी के अंदर सर्विसेज आती है, जैसे ट्रांसपोर्टेशन एक सर्विस हो गई। फिर हमने बिस्कुट तो बना लिया पर उसको खरीद ही नहीं रहा है कोई भी, तो उसकी मार्केटिंग करनी पड़ेगी, ठीक है, उसका उसका एडवर्टीजमेंट करना पड़ेगा, तो वो कहां आएगा, टर्शियरी सेक्टर में आएगा। बहुत ही बढ़िया। On the basis of employment condition, एक है ऑर्गेनाइज, एक है अनऑर्गेनाइज। अरे अनऑर्गेनाइज मतलब वही, ठीक है, जैसे कि कोई ठेकेदार है लोकल, तो क्या होता है वहां पर, दिहाड़ी मजदूर हमको पता है, ठीक है, ये चीज हमको पता है, कंसेप्ट यहां पे होता है। तो क्या होता है उसके अंदर, वो अनऑर्गेनाइज है, मतलब कोई पेपर वर्क नहीं है भाई। मैं खड़ा हो गया वहां पे, मैंने बोला कि कोई भी काम दे दो, कोई भी काम दे दो, किसी ने बोला कि आ जा, आ जा, मैं गया उसके पास में, उसने बोला कि दिन के पांच सौ रुपए मिलेंगे, तेरे को यही चीजें करनी है। अनऑर्गेनाइज, कहीं कोई पेपर वर्क नहीं है, कहीं कोई साइन नहीं है, कहीं कुछ नहीं है, मैं आया गया, मैंने काम किया, मुझे पैसे मिल गए, ये अनऑर्गेनाइज हो गया। ऑर्गेनाइज के अंदर क्या होता है भाई, प्रॉपर कंपनी के अंदर आप काम कर रहे हो तो आपको प्रॉपर सैलरी मिल रही है, आपके कुछ रूल्स है कि इस इस रूल्स के अंदर काम करना है, तो ऑर्गेनाइज्ड हो गया। अनऑर्गेनाइज मतलब चाहे जब जो इच्छा हो वो हो सकता है वहां पर। चलो बहुत ही बढ़िया, काफी ज्यादा घरेलू भाषा में तुमसे बात कर रहा हूं और यही कंसेप्ट है, ठीक है। ऐसे तो तुमको दोस्त वाली फील आनी चाहिए, ऐसा नहीं लगना चाहिए कोई टीचर पढ़ा रहा है, ऐसा लगना चाहिए कि तुम्हारा भाई पढ़ा रहा है या तुम्हारा दोस्त पढ़ा रहा है, ऐसी लगनी चाहिए, थोड़ी फील आनी चाहिए जिंदगी के अंदर, वरना क्या मतलब जीवन जीने का। चलो बहुत ही बढ़िया। On the basis of ownership, अरे भाई मालिक कौन है, तो पब्लिक सेक्टर कि भाई जनता ही मालिक है, ठीक है, मतलब government, government ruling. Private, private sector, government ruling नहीं मतलब गवर्नमेंट कंट्रोल है ना, रूलिंग तो नहीं। प्राइवेट सेक्टर मतलब कोई प्राइवेट है, भाई मेरी कंपनी है तो प्राइवेट, ऐसा समझ लो। फिर जॉइंट सेक्टर, जॉइंट सेक्टर मतलब कि आहा पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर दोनों का उसमें योगदान रहता है। अब इसके बारे में ज्यादा ज्ञानवर्धक बातें हम आगे चल के करेंगे। सबसे पहले प्राइमरी सेक्टर के बारे में कुछ कुछ बातें करते हैं। तो एग्रीकल्चरल सेक्टर, इसको हम एग्रीकल्चरल सेक्टर भी कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि because it forms the base for all other products. अरे जो जितने भी प्रोडक्ट्स हैं, बिस्कुट है तो बिस्कुट के लिए आटा कहां से आया, ये वीट कहां से आया, ठीक है। फिर और क्या ले सकता हूं, <laughs> ठीक है, एक तो आइडिया भी बिस्कुट का यार है, उसके अलावा कुछ आ ही नहीं रहा दिमाग के अंदर, पर समझो फॉर एग्जांपल, ठीक है। फिर <laughs> जैसे कि क्या क्या गया इसके एग्जांपल्स, माइनिंग को, मतलब समझ रहे हो तुम, जो बिल्कुल बेसिक फंडामेंटल चीजें जो मैं एक्सट्रैक्ट करके ला रहा है उसको बोल सकता हूं, है ना, प्राइमरी सेक्टर के अंदर। जैसे कि माइनिंग, तो कोल आयरन, तो ये कि कोल आयरन बैठ के बनाया हमने नहीं, वो था, हम उसको निकाल के ला रहे, तो ये बिल्कुल प्राइमरी स्टेप है किसी भी चीज को करने का, है ना। फिर कोल और आयरन से हमको जो बनाना हम बनाते रहेंगे, फिर वो सेकेंडरी सेक्टर में पहुंच गए, तो बेसिक ये हो गया बिल्कुल फंडामेंटल चीज, ठीक है। फिर एग्रीकल्चर हो गया, अरे ये एक तो एक सेकंड, हाँ ठीक है, एग्रीकल्चर हो गया। एग्रीकल्चर के अंदर क्या क्या आ गया, क्रॉप्स और लाइव स्टॉक, तो ये सब प्राइमरी सेक्टर। फिर मिनरल ऑयल, मिनरल एक्सट्रैक्शन, जैसे ऑयल्स हो गए, ये सब इनका एक्सट्रैक्शन करना, ठीक है। फॉरेस्ट्री, फिशिंग, फिशिंग भी बिल्कुल ऑब्वियसली है ना, मछलियां बना तो रही नहीं हम, ठीक है, मछलियां जो है उनको हम लेके आ रहे हैं, ठीक है, तो ये उसमें आ गया, बहुत बढ़िया। सेकेंडरी सेक्टर क्या होता है, बहुत सिंपल सी चीज, secondary sector is also called the manufacturing sector, क्योंकि सारी मैन्युफैक्चरिंग यहां पे होती है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, एक प्राइमरी से जो हमको जो चीजें मिली, अगर वो हमारी यूज की तो बहुत अच्छी, और अगर हमको और उनको अच्छा करना है, थोड़ा और हमारा यूज हो जाए उससे, उसको हम सेकेंडरी सेक्टर में कर सकते हैं। जैसे कि natural products are changed into other forms through manufacturing, natural products are changed into other forms, ठीक है। तो बिस्कुट नहीं उग रहा है पेड़ के ऊपर, पेड़ मतलब सॉरी बिस्कुट नहीं उग रहा है, पौधा बिस्कुट का पौधा नहीं है, ठीक है। हमको वीट मिल रहा है, उससे फिर हम बिस्कुट बना रहे हैं, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया। Example factories come under this sector, factories भाई बहुत सिंपल सी चीज है। नेक्स्ट टर्शियरी सेक्टर, इसको क्या बोलते हैं? सर्विस सेक्टर। तो हमने पहले वालों को क्या बोला? एग्रीकल्चर सेक्टर या एग्रीकल्चरल सेक्टर, ठीक है। दूसरे वालों को क्या बोला? मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर। और तीसरे वाले को हम क्या बोलेंगे? तीसरे वाले को बोलेंगे service sector. It is essential for the development of primary and secondary sector. क्यों? अरे भाई मेरी बात सुनो, अगर मान लो मुझे बिस्कुट बनाना है, चलो बिस्कुट का पूरे चैप्टर में बिस्कुट चला गया तो चैट के अंदर हो जाए, मतलब चैट तो नहीं, प्रीमियर चल रहा है तो चैट हो जाए, और डिस्क्रिप्शन मतलब कमेंट बॉक्स के अंदर बिस्कुट ओपी हो जाए बहुत सारा, ठीक है। और स्पेलिंग के अंदर के ओ ओ टी, ठीक है, बिस्कुट, ठीक है, B I S K O O T, ठीक है। बिस्किट मत लिखना कोई भी, वरना ऐसे फील नहीं आएगी, ठीक है। तो अगर मान लो मुझे बिस्कुट बनाना है, ठीक है, तो प्राइमरी प्राइमरीली मुझे क्या चाहिए होगा भाई कि वीट हो गया। सेकेंडरी मतलब मुझे मतलब सेकेंडरी सेक्टर में मुझे क्या चाहिए होगा कि भाई इसकी मैन्युफैक्चरिंग हो जाए, ठीक है। अब मैंने बिस्कुट बना लिया, अब बिस्कुट का बहुत सारा लेके मैं बैठ गया कि अब करूं क्या इसका, जब कोई व्यक्ति ही नहीं खरीदने वाला तो मैं करूं क्या? या फिर मान लो मैंने अपने गांव के गांव में बिस्कुट बना लिया, अब उसको मुझे बाहर भेजना है शहर में, अब भेजूं कैसे? तो ये सारी चीजें कहां आती है कि इसको करें कैसे। जितनी भी सर्विसेज हैं, जैसे कि मुझे किस चीज की जरूरत लग रही है कि बिस्कुट तो बन गया, अब तैयार हो गया, अब क्या करूं, अब इस चीज को करूं कैसे, इसको फिर बेचूं कैसे, तो बेचूं कैसे, वो कैसे का सॉल्यूशन क्या है? मार्केटिंग, ठीक है। फिर इसको यहां भेजूं कैसे, उस कैसे का सॉल्यूशन क्या है? ट्रांसपोर्टेशन। तो ये जितनी भी सर्विसेज है ये सब कहां आती है? ये सब आती है इसके अंदर। काफी आसानी और काफी अच्छी भाषा में समझ में आ गया होगा। जैसे for example jobs jobs come under this sector, banking services. अब देखो बैंकिंग जो है, अब भाई बैंक कुछ ना तो कुछ एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, है ना, ना तो कुछ पौधे उग रहे हैं बैंक के अंदर, ना ही कुछ मैन्युफैक्चरिंग हो रही है। ऐसा तो नहीं कि बैंक के अंदर बैठ के मैन्युफैक्चर हो रहा है कुछ, नहीं, वो एक सर्विस है जिससे हमको बाकी सारी चीजें एक्सेसिबल होती है, इजीली अवेलेबल होती है। तो ये कहीं में आ गया, टर्शियरी सेक्टर में आ गया, ठीक है। फिर जैसे आईटी सेक्टर हो गया, जैसे कि अभी ये तुम यूट्यूब देख रहे हो, ये वीडियो देख रहे हो, तो अगर मैं इसको भी कैटेगराइज करूं तो कहां आएगा? क्या मैं कुछ मैन्युफैक्चर कर रहा हूं? नहीं। क्या मैं कुछ उगा के ला रहा हूं? नहीं। मैं क्या कर रहा हूं, मैं एक सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूं, ठीक है। तो ये क्या हुआ, टर्शियरी सेक्टर हो गया। बहुत ही बढ़िया। कंपेयरिंग द थ्री सेक्टर, अगर तीन सेक्टर्स कंपेयर करना तो बहुत एक सीधी सी चीज है कि हम क्या क्या हम एक किलो आटा और एक पैकेट आह बिस्कुट, इसको एक काम करते हैं, इसको हम ऐसे नहीं, अच्छा ऐसा अच्छा नहीं लग रहा, ऐसा सुंदर नहीं, अब इतनी फील आ ही रही तो हम इसको ऐसा नहीं लिखेंगे, इसको हम ऐसा लिखेंगे, ठीक है। तो क्या हम, फिर भी मेरी को राइटिंग बहुत अच्छी नहीं है, how can I compare one KG of wheat with a packet of biscuit, क्या मैं ऐसा कर सकता हूं? ठीक है, कैसे कर सकते हैं? तो कुल मिला के देखो, कहने का मतलब क्या है यहां पर, ये देखो, और कोई सेंस है क्या इस बात का? नहीं है, ठीक है। चलो ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल सेंस नहीं है। देखो values rather than goods and services are included. देखो अगर मैं जीडीपी की बात करूं, अरे भैया फिर से टर्म, अभी अच्छी वाली बातचीत चल रही थी, बिस्कुट बिस्कुट तक हम खेल रहे थे, अभी तो आप जीडीपी उठा के ले आए। तो देखो जीडीपी क्या होता है, इसका <laughs> फुल फॉर्म कमेंट्स में बताना, ठीक है, सिंपल सी चीज है। तो अब ये जीडीपी जो है, इसका जो बिल्कुल इसकी जीडीपी हम बोलते हैं ना अरे जीडीपी बहुत बढ़िया है, जीडीपी बहुत बढ़िया, जीडीपी कम हो गया, जीडीपी डाउन हो गया। तो बेसिकली क्या है कि इकोनॉमी अगर फ्लरिश होती है तो जीडीपी बढ़ जाता है। तो एक चीज समझो, एक चीज समझो, अब ये सब भूल जाओ, एक चीज समझो, अगर मुझे किसी भी कंट्री की जीडीपी देखनी है, फिर ओवरऑल ग्रोथ देखनी है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट अभी तक तो मैंने बताया था फुल फॉर्म, तो ये चीज मैं कैसे कैलकुलेट करूं? तो देखो एक चीज बहुत सिंपल सा कंसेप्ट, बहुत सिंपल सा कंसेप्ट, ठीक है। अगर देखो जैसे मैं बिस्कुट के हिसाब से कैलकुलेट कर रहा हूं, तो अगर बिस्कुट बन गया, अब क्या होगा कि देखो क्या हम जब बिस्कुट के जब हम जीडीपी में उसको कैलकुलेट करेंगे तो हम सिर्फ बिस्कुट की कॉस्ट कैलकुलेट करेंगे ना, कि हम वीट और जो शक्कर और जो ट्रांसपोर्टेशन और ये सारी चीजें लगी वो भी कैलकुलेट करेंगे, सोचो। तो देखो एट द एंड बिस्कुट है क्या, biscuit is a by product of all these things. तो जो बिस्कुट की कॉस्ट रखी मैंने उसमें ये सारी चीजें कवर हो ही रही है ना ऑलरेडी, मतलब ऐसा तो नहीं कि आटे की कॉस्ट कवर नहीं हो रही है उसके अंदर, है ना। ऑब्वियसली आटा की कॉस्ट कवर हो रही है, फिर हमारी ट्रांसपोर्टेशन की कवर हो रही है, फिर शक्कर की हो रही है, सारी चीजें कवर हो ही रही है, है ना। तो अगर मैं अगर मैं ओवरऑल मतलब मतलब जीडी की बात, जीडीपी लेवल पर अगर बात करूं, तो अगर मैं बिस्कुट के साथ साथ अगर मुझे जीडीपी कैलकुलेट करना on the basis of biscuit, तो मैं सिर्फ फाइनल प्रोडक्ट, जो फाइनल प्रोडक्ट है उसके उसके हिसाब से कैलकुलेट करूंगा। अगर तुम बोलोगे कि भैया इसके साथ में फिर वीट का भी तो खर्चा ऐड करो, फिर इसका भी तो खर्चा, अरे तो मेरे भाई वो बिस्कुट के अंदर ऐड हो चुका है ना, तभी तो बिस्कुट की प्राइस हुई है, वरना तो बिस्कुट फ्री में बट रहे होते अगर मैंने वो कैलकुलेट नहीं किया होता तो। तो मैं बिस्कुट को पैसे, मतलब मैं बिस्कुट को पचास रुपए का क्यों बेच रहा हूं, मैं इसलिए बेच रहा हूं क्योंकि तीस रुपए में मुझे वो सब वीट और ये सारी चीजें लगी होंगी, दस रुपए का मुझे ट्रांसपोर्टेशन लगा होगा और दस रुपए मेरा प्रॉफिट होगा, तभी तो मैं पचास में बेच रहा हूं ना, वरना तो भाई पचास का पचास पूरा मेरा प्रॉफिट हो गया। तो मतलब कहने का मतलब क्या है कि उस पचास रुपए में हमने वो तीस रुपए कैलकुलेट कर लिए हैं जो कि हमको प्राइमरी और सेकेंडरी गुड्स के लग रहे हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्टर के लग रहे हैं। आई बात समझ में? तो कुल मिला के हम जब फाइनल ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट की बात करते हैं, जीडीपी लेवल पर बात करते हैं, तो values other than goods and service, तो ये जो कहने का मतलब है values of only final goods are included, इसका मतलब ये हुआ ना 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 ऐसा ना करते हैं। चलो बहुत ही बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। और देखो यही चीज है, वीट और शुगर मिलके बिस्कुट, ओहो हो ठीक है, तो बिस्कुट बना। तो कुल मिला के हम जो कैलकुलेट करेंगे वो इसकी कॉस्ट करेंगे, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर ये दोनों ऑलरेडी इंक्लूडेड हैं, ये प्लस ये इज इक्वल्स टू ये बना, ठीक है। तो अगर मैं इसके साथ साथ अगेन इन दोनों को ऐड कर दूंगा तो फिर तो भाई ये तो दो बार वीट और दो बार शक्कर की कॉस्ट कैलकुलेट हो गई ना। आई बात समझ में? सिंपल सी चीज है, है ना। चलो बहुत बढ़िया, नहीं आई तो पॉज करो, आ जाएगी पक्का, एक सेकंड सोच के देखो, खुद समझ में आ जाएगा। जीडीपी क्या होता है? The sum of values of final goods and services produced in all sectors during a particular year provides the total production in the country known as GDP, gross domestic product. तो ये चीज है। तो जब जीडीपी जीडीपी की बात करते हैं फाइनल गुड्स की, देखो ये लिखा हुआ है फाइनल गुड्स, ठीक है।
Historical changes in the sector, तो क्या क्या देखो प्राइमरी, अब देखो तीन सेक्टर देख लिए, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी। अब प्राइमरी सेक्टर में कुछ कुछ चेंजेस तो होंगे फॉर श्योर, सेकेंडरी में कुछ होंगे, टर्शियरी में कुछ होंगे, तो क्या क्या चेंजेस हुए ओवर the years अब वो देखने वाले हैं, ठीक है। तो चेंजिंग देखो प्राइमरी सेक्टर के अंदर क्या क्या चेंजेस आए, देखो सबसे पहली बात तो changing in changing the nature of farming. देखो सदियों पहले हमारे पास में मशीन्स नहीं हुआ करती थी, ठीक है, नहीं हुआ करती थी। पहले हम काय पे बुलक कार्ट के ऊपर जाते थे, बैलगाड़ी के ऊपर सारी चीजें भेज रहे होते थे। अब हमारे पास में ट्रक है, ट्रैक, ट्रैक्टर है, ठीक है। और पहले जब जो खेत जोतना होता था उसमें क्या होता था कि हमको किसकी जरूरत पड़ती थी, बैल, ठीक है। अभी हमारे पास में उसके लिए मशीन है। तो पहले मशीनरीज नहीं थी, आज हमारे पास मशीनरीज है, तो ये सब थोड़ा चेंज है। इससे क्या हो कि एक्सेस ऑफ प्रोडक्शन, पहले प्रोडक्शन धीमे धीमे चलता था, धीरे धीरे होता था, तो आप कितने स्पीड से बढ़ सकते हैं, ठीक है। पहले जो चीज दस दिन में हो रही थी आज वो एक दिन में हो सकती है। पहले जो चीज में दस घंटे लग रहे थे आज वो चीज एक घंटे में हो सकती है। तो ये एडवांटेज हमारे पास में किस चीज से आया, मशीनरी से। अब अगर तुम ध्यान से देखो तो मशीन्स कहां से बनी, सेकेंडरी सेक्टर से बनी ना। अभी हालांकि यहां पे रिलेटेड नहीं है, बट मैं तुमको क्या बता रहा हूं कि तीनों सेक्टर्स एक दूसरे से रिलेटेड हैं, ठीक है। ये जो मशीनरीज बनी है ये सेकेंडरी सेक्टर में बनी है, और वो सेकेंडरी सेक्टर की मशीन्स प्राइमरी सेक्टर को भी हेल्प कर रही है, ठीक है। और फिर टर्शियरी सेक्टर से जब लोगों को मार्केटिंग हुई, जैसे मान लो बिस्कुट की कंपनी, तो उसकी मार्केटिंग हुई, तो उसको और ज्यादा प्राइमरी सेक्टर में प्रोडक्शन बनाना पड़ा। जब उसको और ज्यादा प्राइमरी सेक्टर में प्रोडक्शन बनाना पड़ा, मतलब उसको और ज्यादा गेहूं उगाना पड़ा, तो क्या हुआ कि अल्टीमेटली प्राइमरी सेक्टर भी ग्रो हुआ। मतलब कि तीनों सेक्टर जो है वो आपस में इंटररिलेटेड है। हालांकि this was not the matter of conversation here, but anyway, ठीक है। अरे इसको गायब कैसे करते हैं, यहां से गायब कर देते हैं इसको, ठीक है। फिर एमरजेंस ऑफ सर्विसेज, तो इससे क्या हुआ कि नई नई सर्विसेज इमर्ज हुई। क्या हुआ इससे कि नई नई सर्विसेज इमर्ज हुई, जैसे कि स्टोरेज हाउसेस। अब इतना सारा स्टोर बना लिया, अब इसको स्टोर कहां करना है, तो एक सर्विस की जरूरत पड़ी, ठीक है। इतना सारा बन गया, अब इसको ट्रांसपोर्ट कैसे करना है, तो ट्रांसपोर्ट की जरूरत पड़ी। तो कुल मिला के प्राइमरी सेक्टर बढ़ा तो टर्शरी सेक्टर भी बढ़ा, और टर्शरी सेक्टर बढ़ रहा था जब जैसे मार्केटिंग वगैरह ये सारी चीजें हो रही थी, तो प्राइमरी सेक्टर भी अल्टीमेटली बढ़ा। और जब ये दोनों बढ़ रहे थे तो डेफिनेटली सेकेंडरी सेक्टर भी बढ़ रहा था। मतलब कि ये तीनों सेक्टर्स की ग्रोथ इंटर रिलेटेड है, ठीक है। बहुत ही बढ़िया, आगे बढ़ते हैं जीवन में। चलो इसको देखते हैं नेक्स्ट, सेकेंडरी सेक्टर। तो सेकेंडरी सेक्टर के अंदर क्या क्या है, माइग्रेशन ऑफ पीपल फ्रॉम, अब तो बहुत सारे ये चीज हमने बहुत देखी है कि lot of people migrated from primary sector to secondary sector, ठीक है, क्योंकि ज्यादा जरूरत यहां पे लगने लग गई थी, ठीक है। As the production of goods goods increases the employment also increase. सीधी सी बात भाई, एम्प्लॉयमेंट में बहुत फर्क पड़ा। जैसे जैसे ज्यादा बिस्कुट बन रहे हैं तो बिस्कुट की फैक्ट्री में ज्यादा लोगों की जरूरत पड़ रही है, ठीक है। अब पूरे के पूरे चैप्टर को मैंने एक बिस्कुट के ऊपर पूरा समझा दिया, तो उसके लिए थोड़ा सा <laughs> एक बार लाइक कर दो तो अच्छा लगेगा। टर्शियरी सेक्टर की बात करते हैं तो पिछले सौ सालों में बहुत सारे लोग जो है वो सेकेंडरी से टर्शियरी में शिफ्ट हो गए। मतलब पहले लोग प्राइमरी से सेकेंडरी में आए, फिर सेकेंडरी से टर्शियरी में आ गए, ठीक है। तो ये चीज समझ में आ गई, ठीक है। The service has has become the most important in terms of total production. बहुत इंपॉर्टेंट है सर्विस, क्योंकि आजकल सब कुछ डिजिटलाइज ही हो रहा है भाई। पहले तो प्राइमरी से निकल के सेकेंडरी में कोई प्रोडक्ट आता था, फिर उसमें सर्विस की जरूरत पड़ती थी, तब हमको टर्शियरी सेक्टर लगता था। आज की तारीख में प्रोडक्ट भी ऑनलाइन बन जाता है, मार्केटिंग भी ऑनलाइन हो जाती है, ठीक है, उसकी जो उसकी जो नीड है वो भी ऑनलाइन पता चल जाती है, और वो सेल भी ऑनलाइन हो जाता है। मान लो कि लेट्स से कोई प्रोडक्ट है, डिजिटल प्रोडक्ट, या फिर मान लो कि कुछ आ, हाँ कुछ डिजिटल प्रोडक्ट है, तुम्हारे को ऐसा स्टडी मटेरियल है मान लो, और वो पेड है, वैसे तो पढ़ले डॉट इन पे तुम्हारे लिए फ्री है, बट अगर तुम्हारे लिए कोई पेड है तो क्या होगा कि तुम उसको खरीदोगे तो भैया वो बना भी ऑनलाइन, बना भी कंप्यूटर के ऊपर, ठीक है, चढ़ा भी कंप्यूटर के ऊपर, खरीदा भी कंप्यूटर से, पेमेंट भी कंप्यूटर से, और तुम उसको अल्टीमेटली यूज भी कंप्यूटर पे ही कर रहे हो। तो कुल मिला के तो सिर्फ टर्शियरी सेक्टर होगा ना। तो ये जो ये जो ग्रोथ है डिजिटलाइजेशन वाली, इसने बहुत हेल्प किया टर्शियरी सेक्टर को, ठीक है। हालांकि इसकी यहां पर जरूरत नहीं थी, मैं थोड़ा थोड़ा इधर उधर की बातें भी कर लेता हूं कभी कभार, तो वो चीज होती है। Most of the working people most of the working people also employed in the service sector. तो मैक्सिमम जो एम्प्लॉय एम्प्लॉयमेंट है वो हमारे पास में टर्शियरी सेक्टर में देखने को मिलती है, या फिर सर्विस सेक्टर में देखने को मिलती है, इसको सर्विस सेक्टर भी बोलते हैं, ठीक है। Rising importance of tertiary sector, क्यों इंपॉर्टेंट है ये? अरे बहुत सिंपल सी चीज है भाई, development in agriculture industry also lead to development in services. ज्यादा बिस्कुट बन रहे हैं तो ज्यादा ट्रांसपोर्टेशन होगा, ठीक है, और बिस्कुट की कंपनी को बहुत अच्छा पैसा मिल रहा है तो फिर वो बैंक में स्टोर करेगा, बैंक में स्टोर कर रहा है तो भाई उसमें बैंकिंग की नीड लग रही है, तो कुल मिला के अल्टीमेटली एक, एक दूसरे रिलेटेड है। Basic services increase like hospitals, education, police, courts, municipalities, banks, transport etcetera. तो भाई पहले इतना सब कुछ था नहीं, आज हमारे पास में हॉस्पिटल्स हैं, एजुकेशन है, तो इन सारी चीजों में जरूरत पड़ती है, तो ये सब टर्शियरी में आ जाता है हमारे पास में, ठीक है। मतलब कुल मिला के जब हम कुछ जब हम कुछ उगा नहीं रहे हैं, जब हम कुछ नेचुरल नहीं ला रहे हैं, और जब हम कुछ मैन्युफैक्चर नहीं कर रहे हैं, उसके अलावा मैक्सिमम जितनी भी चीजें वो सब टर्शियरी सेक्टर में मिल जाएगी। तो जैसे जैसे इकोनॉमिक कंडीशन बढ़ती जा रही है भाई, लोगों का स्टैंडर्ड लिविंग भी बढ़ रहा है। पहले लोग ऐसे रेस्टोरेंट में इतना ज्यादा, पहले जब बहुत पहले जो रेस्टोरेंट होता था कुछ ही होता था चंद, आज तो भाई बहुत सारे रेस्टोरेंट हो गए, बहुत सारे कैफेज हो गए, ठीक है, तो लोग जनरली बाहर जाते ही हैं। तो ये क्या हुआ है, टर्शियरी सेक्टर को हेल्प कर रहा है ना, तो लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड बढ़ता जा रहा है। जब लोगों का सोशियो इकोनॉमिक स्टैंडर्ड बढ़ता जा रहा है, इकोनॉमिक कंडीशन अच्छी होती है, तो ये सारी चीजें मिल रही है हमको। And IT and communication have also become essential, definitely important है भाई। आज की डेट में अगर ये फोन नहीं होता तो तुम पढ़ कैसे रहे होते, ठीक है। आज की डेट में अगर ये ये जो ये इस टाइप की कोई चीज है, यूट्यूब जैसी चीज नहीं होती, तो तुमको पढ़ने में कितनी डिफिकल्टी होती है, समझ में आ रही है तुमको बात, ठीक है। तो इसलिए SUBSCRIBE करके बेल आइकन दबा दो, ओके। अच्छा, अब थोड़ा ग्राफिकली देखते हैं कि भैया जीडीपी में कैसे कैसे क्या क्या किन किन चीजों का क्या क्या रोल है, टर्शियरी सेक्टर का क्या रोल है, प्राइमरी सेक्टर का क्या रोल है, सेकेंडरी सेक्टर का क्या रोल है, ग्राफ के हिसाब से देखेंगे, ठीक है। सिंपल है, कोई बहुत रॉकेट साइंस ग्राफ नहीं है, जो जो दिख रहा है वही देखो। सन उन्नीस सौ तिहत्तर या 1973 अगर दिख रहा हो तुमको तो, हाँ आई थिंक सो दिख रहा है, तो दिस इज अबाउट, मैं लिख देता हूं यहाँ पे, दिस इज 1973 एंड दिस इज 2003। तो 1973 में अगर तुम देखो तो अगर मैं इसको देखो रुपीज इन क्रोर्स, ये क्या है, ये क्रोर्स में रुपीज है, दस हजार करोड़, बीस हजार करोड़, तीस हजार करोड़, ठीक है, काफी ज्यादा पैसे की बात हो रही है वैसे यहाँ पे, पर कोई बात नहीं। तो कुल मिला के 1973 में देखो सिर्फ इतना सा था, है ना, 1973 में सिर्फ इतना सा था प्राइमरी सेक्टर, प्राइमरी सेक्टर है ये ग्रीन वाला, तो ग्रीन वाला इतना सा था, और फिर टर्शियरी सेकेंडरी सेक्टर तो और भी कम था, और फिर जो हमारे पास में टर्शियरी सेक्टर है वो भी इतना सा था। मतलब कुल मिलाकर अगर तुम मैक्सिमम यहां पर देखो, अगर देख पा रहे हो तो जो मैक्सिमम है, जो इतने से में से भी अगर सबसे मैक्सिमम की बात करो तो वो प्राइमरी में आ रहा है, फिर टर्शियरी में आ रहा है यहां पर, और फिर छोटा सा जो है वो सेकेंडरी में आ रहा है। अब अगर मैं 2003 की बात करूं, भाई ये भी आज से कुछ 17-18 साल पहले की बात है, 2003 की अगर मैं बात करूं तो यहां पर देखो ड्रास्टिक डिफरेंस कितना है। पहली बात तो जितना टोटल हो रहा था उससे ज्यादा तो एक इकलौते में हो गया, ठीक है, तो ये बहुत अच्छी बात है। पर अगर तुम देखो तो प्राइमरी सेक्टर सिर्फ इतना सा है, सेकेंडरी इतना सा है और टर्शरी इतना है, मतलब ऑलमोस्ट इन दोनों से भी ज्यादा टर्शरी सेक्टर में मिल रहा है हमको, ठीक है। ये सिर्फ किसकी बात कर रहा हूं, जीडीपी, जीडीपी की बात कर रहा हूं, GDP by primary secondary and tertiary sectors, ठीक है। अभी और अच्छे से देखते हैं, ठीक है। तो शेयर, परसेंटेज शेयर कितना कितना है सब में ये देखते हैं हम। तो परसेंटेज शेयर की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहली बात, ये अभी हमने देख लिया एक ग्राफिकली कि इन क्रोर्स जो हमने देख रहे थे अमाउंट वाइज, अभी हम परसेंटेज वाइज देखें तो परसेंटेज वाइज 1973 में प्राइमरी सेक्टर का जो था वो इतना इतना कंट्रीब्यूशन था, इतने परसेंट, कितना है, करीब करीब 45% है। फिर इसका कितना था, करीब करीब 20% दिख रहा है, और इसका कितना था, करीब करीब 75 से, सॉरी ये कितना दिख रहा है हमको, 45 से 70, 45 से 65, मतलब 20, 20% के आसपास दिख रहा है। और ये कितना है बाकी का, दिस इज अराउंड 35%, ठीक है। तो 1973 की बात है। अगर मैं 2003 की बात करूं तो 2003 में तुम देख सकते हो कि मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन जो है इतना सारा वो टर्शियरी सेक्टर से आने लग गया था, ठीक है। अब हम कुछ और देखते हैं, अब हम एक और ग्राफ देखते हैं। This is the share of employment, मतलब कि ये तीसरे ग्राफ में क्या है, share of sectors in employment, मतलब कि अलग अलग जो एम्प्लॉयमेंट है वो सबसे ज्यादा हमको कहां है, सबसे ज्यादा लोग कौन से सेक्टर्स में एम्प्लॉयड है, सबसे ज्यादा लोग कौन से सेक्टर में काम कर रहे हैं। तो अगर मैं देखूं तो मैक्सिमम लोग 1973 में इतने लोग, इतने ज्यादा लोग सिर्फ प्राइमरी सेक्टर में, प्राइमरी सेक्टर में थे, ठीक है। फिर बहुत कम मात्रा में सेकेंडरी और बहुत ही कम मात्रा में टर्शियरी, मतलब ऑलमोस्ट टर्शियरी फिर भी थोड़ा ज्यादा था। आज की अगर मैं बात करूं तो भाई देखो, इसलिए हम आज भी बोलते हैं कि एग्रीकल्चर इंडिया के लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज भी मेजोरिटी ऑफ द पॉपुलेशन जो है, तुम सोचो मेजोरिटी ऑफ द पॉपुलेशन, मतलब हम तो आसपास देखते हैं तो हमको ऐसे लगता है कि सब लोग जॉब कर रहे हैं, बट मेजोरिटी जो पॉपुलेशन है वो आज भी एग्रीकल्चर में एम्प्लॉयड, एग्रीकल्चर में एम्प्लॉयड है, तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है। पर हाँ, हालांकि पहले से काफी कम हो गया, ये तुम देख सकते हो पहले से इतना कम हो गया। तो पहले अगर ये कुछ कितना 75 के आसपास था, आजकल कुछ करीब करीब 60 के आसपास दिख रहा है। आजकल भी नहीं भैया, 2003 की बात है, तो अभी तो और भी चेंज हो गया होगा, ठीक है। ये चीज समझ में आ गया। टाइप्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट, अब हम देखते हैं टाइप्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट क्या क्या होती है, ठीक है। तो अभी हम अनएम्प्लॉयमेंट की बात करते हैं। अब अलग अलग टाइप की एम्प्लॉयमेंट क्या क्या होती है, ठीक है। तो सबसे पहले होती है अनएम्प्लॉयमेंट, मतलब कि एम्प्लॉयमेंट है ही नहीं, मतलब कि एम्प्लॉयमेंट है नहीं, बोलता है अनएम्प्लॉयमेंट बहुत बढ़ रही है, मतलब कि नौकरियां नहीं है, ठीक है। तो कुल मिलाकर इसका मतलब है इट रेफर्स टू जॉबलेसनेस, ठीक है, joblessness. It's a state where person seeking employment is unable to find, मतलब कि मुझे नौकरी चाहिए, मुझे नौकरी दे दो, बट मुझे नौकरी मिल नहीं रही है, तो क्या बोलूंगा उसको, अनएम्प्लॉयमेंट बोलूंगा कि आई एम अनएम्प्लॉयड, ठीक है। फिर it is caused due to various factors, जैसे इन्फ्लेशन के कारण हो सकता है कि महंगाई बढ़ जाए तो लोगों को नौकरी से निकालना पड़ जाता है, ठीक है। फिर drastic changes in working atmosphere, भाई अभी कोविड का टाइम जब आया था पहली पहली बार, तो बहुत सारे लोगों की जिंदगी अफेक्ट हो गई थी, क्योंकि बहुत सारे लोगों की जॉब्स की मतलब उनके तो प्राइस कट हो गए थे, प्राइस सैलरी कम हो गई थी, या फिर बहुत सारे लोगों की जॉब्स भी चली गई थी। तो ये सारी चीजें कब हुई थी, कोविड के टाइम पे। तो ऐसे ऐसी चीजें मतलब समझ में आ रही है, अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब क्या हो रहा है। अगला है अंडर एम्प्लॉयमेंट। अरे अंडर एम्प्लॉयमेंट का मतलब ये होता है कि भैया मेरी जो स्किल्स है, मतलब मेरी जो मैं जिस कैपेबल हूं, मैं जितना कैपेबल हूं काम करने का, मेरे हिसाब से मेरी कैपेबिलिटी के हिसाब से मेरी सैलरी होनी चाहिए एक लाख रुपए महीना, पर मेरी सैलरी कितनी है? बीस हजार रुपए महीना। तो मैं अंडर एम्प्लॉयड हो गया ना, मतलब मैंने इतनी पढ़ाई की, इतनी डिग्रीज ली, इतनी स्किल्स सीखी, पर मुझे एट द एंड आखिरी में जॉब कितने की मिल रही है? क्या मैं, मतलब मैं कहीं ज्यादा डिजर्व करता हूं इससे, बट मुझे सस्ती जॉब मिल रही है। तो ये क्या हुआ? अंडर एम्प्लॉयमेंट। मतलब मैं बेरोजगार नहीं हूं, पर जहां मैं जॉब कर रहा हूं वो भी ऐसी मेरी कैपेबिलिटीज को फुली यूटिलाइज नहीं कर रहा है, ठीक है। अगला, तो अब देखो, अब कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीजें, जैसे विजिबल अंडर एम्प्लॉयमेंट, कि भाई दिख रहा है कि विजिबली अंडर एम्प्लॉयड है। कैसे दिखता है ये? जब पर्सन जो जिसको अब मान लो, जैसे कि मान लो कि मैं विलिंगली चाह रहा हूं कि मुझे एक फुल टाइम जॉब मिल जाए अच्छी, पर मुझे मिल नहीं रही, मुझे पार्ट टाइम जॉब मिल रही है, तो ये क्या है? विजिबल है, दिख रहा है, है ना, मैं पार्ट टाइम जॉब कर रहा हूं, दिख रहा है, ठीक है। इनविजिबल क्या होता है? मतलब जो दिखती नहीं है, ऐसी अंडर अनएम्प्लॉयमेंट जो दिखती नहीं है, ठीक है। देखो, when employment in full time job doesn't use their skills, मतलब मैं फुल टाइम जॉब कर रहा हूं बट मेरी स्किल्स को पूरी तरह से यूटिलाइज किया ही नहीं जा रहा, तो एक तरीके से इट इज इनविजिबल। ये दिख तो रहा नहीं कि मेरी स्किल्स कितनी, भाई स्किल्स तो देख नहीं सकता ना कि मैं स्किल्स कितनी यूज कर रहा हूं, क्या मेरे चेहरे पे लिखा है कि मेरे अंदर क्या क्या स्किल्स है? नहीं। तो अगर मुझे स्किल्स पता है और मैं उनको यूज नहीं कर रहा हूं तो ये तो किसी को दिख नहीं पाएगा, तो this will be invisible under employment. और जो विजिबल है वो तो ये है कि भाई हमारे वर्किंग, मतलब मैं फुल टाइम जॉब करना चाहता हूं, कर सकता हूं, बट नहीं कर पा रहा हूं। डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट, ये क्या चीज है? देखो डिस्गाइज, डिस्गाइज, ठीक है, डिस्गाइज वर्ड का मतलब पता है ना, इसका डेफिनेशन हमको पता है, ठीक है। डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब ये होता है कि जब काम कम है और काम करने वाले ज्यादा है। <laughs> मतलब कि ऐसा होता है ना, जैसे मान लो अगर एक फैमिली, एक दुकान है, एक घर की दुकान है, अब घर की दुकान में हमको जरूरत है सिर्फ तीन लोगों की जो दुकान संभाल सकते हैं, पर भाई घर के छह के छह लोग वहीं पे हैं, तो जरूरत तीन लोगों की है पर छह के छह लोग वहां काम कर रहे हैं, तो दिखने में तो लगेगा अरे वाह छह लोग एम्प्लॉयड हैं ये, पर हमको आखिरी में ये चीज समझ में आ रही कि वहां जरूरत तो सिर्फ तीन की थी, तो जो बचे हुए तीन हैं वो क्या हो गए, उनकी जरूरत नहीं थी बट फिर भी वहां पे, तो कुल मिला के कुछ खास योगदान रहा नहीं, तो इसको हम बोलते हैं डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट। इसकी वजह अगर वो बचे हुए तीन लोग कहीं और काम कर रहे होते तो वो ज्यादा कमा रहे होते, ज्यादा इनकम हो रही होती एक फैमिली की, है ना। तो जहां अगर तीन की जरूरत है वहां तीन ही रहो और बचे हुए तीन कहीं और जाओ। तो अगर ऐसा हो रहा है कि छह के जैसे जहां काम, काम करने वाले ज्यादा है और काम ही कम है, तो उसको हम बोलते हैं डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट। तो पूरी एक तरीके से फैमिली की अगर बात करूं तो जनरली फैमिलीज में देखा जाता है कि फैमिली बिजनेसेस में ऐसा हो रहा है, या फिर मान लो कि एग्रीकल्चर में ऐसा हो रहा है कि पूरा परिवार उसमें लगा हुआ है, ठीक है। Workers employed this in this condition becomes comes under the type this type of, क्या लिखा है, workers employed in this condition becomes under this type of unemployment. Disguise unemployment में क्या होता है, जब काम कम होता है, काम करने वाले ज्यादा होते हैं। मनरेगा, इसके बारे में डिस्कस करते हैं, ये क्या है भाई, बहुत अच्छी चीज है ये। एक्चुअली ये है, इट इज मनरेगा, ठीक है, ये 2005 का है। ये क्या है, ये चीज देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट लॉ है, तुम्हारे एमसीक्यू सेंट्रिक बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके कुछ कुछ पॉइंट्स पूछे जा सकते हैं, ठीक है। समझते हैं कि क्या है। देखो it is called, full form क्या है, it is called Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act, है ना, गारंटी एक्ट, ठीक है। तो गारंटी आता है, मतलब क्या समझ में आ रहा है, नेशनल ऑल ओवर इंडिया, रूरल, रूरल एरियाज में। एम्प्लॉयमेंट मतलब कि एम्प्लॉयमेंट होनी चाहिए, गारंटी, यहां पर गारंटी आएगा, ठीक है, गारंटी एक्ट मतलब कि guaranteed employment in rural areas all over the nation, ठीक है। तो इसको नाम दिया Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. This was introduced in सन 2005, ठीक है, सन 2005 की ये बात है। The central government in India made a law implementing the right to work. अरे भाई राइट टू स्पीच है ना, राइट टू वोट, वैसे ही काम करने का अधिकार भी होना चाहिए भाई। हर एक इंसान का फंडामेंटल राइट होना चाहिए कि he has the right to work, he और she has the right to work, काम करने का अधिकार होना चाहिए, ठीक है। तो ये कहां पे हुआ? In about 625 districts of India. तो कहने का मतलब क्या क्या है, under MGNREGA all those who are able to work और are in need of work in rural areas, या तो मैं काम की तलाश में हूं या मैं काम कर सकता हूं, are guaranteed 100 days of employment in a year by the government. मतलब सरकार मुझे एटलीस्ट 100 डेज का एम्प्लॉयमेंट तो गारंटी करती है, ठीक है। ओके, अब अगर मान लो कि देखो कुल मिला के मतलब क्या हुआ इसका कि मेरे पास में जो गवर्नमेंट है वो मुझे एटलीस्ट 100 दिन का एम्प्लॉयमेंट गारंटी करती है, मतलब मेरे पास में 100 दिन के, मतलब 100 दिन के लिए मुझे दिक्कत नहीं है, 100 दिन तो मुझे काम मिलेगा, तो 100 दिन के लिए तो मेरे पास पैसे रहेंगे, ठीक है, मतलब 100 दिन के पैसे तो मुझे मिलेंगे। पर इन केस अगर government failed to provide this employment, ठीक है, it will give unemployment allowances, मतलब कि एटलीस्ट ये जो, ये जो अमाउंट बन रहा था इसके हिसाब से, तो इसका तो कुछ उनको एडजस्टमेंट मिलेगा ही मिलेगा। तो कुल मिला के ये हुआ कि भाई इससे क्या हुआ कि एम्प्लॉयमेंट और एनकरेज हुआ कि भाई जब एम्प्लॉयमेंट को हमने राइट टू वर्क बना दिया, जब हमने राइट टू वर्क एस्टेब्लिश करते हैं कि भाई काम करने का अधिकार होना चाहिए सबके पास में, तो ये काफी सारे लोगों के लिए काफी मददगार साबित हुआ। 625 डिस्ट्रिक्ट्स में हुआ था। Sectors on the basis of condition, अभी तक प्राइमरी सेकेंडरी देख लिया, अब देखते हैं Sectors, वापस से Sectors के ऊपर आते हैं। On the basis of condition, condition, ठीक है, इसके बेसिस पे क्या क्या होंगे, तो ऑल राइट, यही मैंने तुमको बताया था ऑर्गेनाइज्ड और अनऑर्गेनाइज्ड, ठीक है। अब देखो ध्यान से, अभी मैंने तुम लोगों को बेसिक डिफरेंस बता दिया था, बस उतना ही है। अब थोड़ा और डिस्क्राइब करके डिटेल में दिया हुआ है। ऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर क्या क्या आता है, Employment terms are fixed and employees have assured work in an organised sector. भाई अगर मैं किसी अच्छी कंपनी में जॉब कर रहा हूं या मैं गवर्नमेंट जॉब कर रहा हूं तो मेरे पास में फिक्स है कि मेरी सैलरी इतनी है और ये ये रूल्स हैं, मुझे इस इस टाइम पे सैलरी मिलेगी, ठीक है, मेरा काम ये ये है, ठीक है, इससे ज्यादा और इससे कम नहीं, काम नहीं करना है मुझे, ठीक है, तो मेरे लिए भी अच्छा है और जिसने मुझे नौकरी दी उसके लिए भी अच्छा है। भाई अगर मैं लोगों को जॉब दे रहा हूं, मैं 10 लोगों को जॉब दे रहा हूं, तो मेरे लिए भी अच्छा है ना कि 10 लोग जो है वो रूल्स के हिसाब से काम करें। कहीं ऐसा ना हो कि कल को कोई भी उठ के बोल दे कि मैं तो काम नहीं कर रहा, चलो टाटा बाय बाय, ऐसा तो नहीं हो सकता ना, ठीक है। <laughs> तो ये चीज समझ में आई। फिर आ, ये देखो इसका मीनिंग समझ में आया। और फिर अनऑर्गेनाइज में क्या होता है, अनऑर्गेनाइज, ये, ये डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसा कैसे पॉज करके तुम याद भी कर सकते हो। अनऑर्गेनाइज के अंदर that comprises small scale enterprises और units that are not registered with the government. भाई देखिए छोटी छोटी चीजें, जैसे कि छोटी सी एक दुकान है या फिर छोटी छोटी, जैसे तुम जाते हो ना बाहर, जैसे अगर तुम लोकल मार्केट में देखो तो बहुत सारी ऐसी दुकान है जहां पर हम लिखा रहता है कि सेल्समैन की जरूरत है। अब वहां पर सब जगह तो ऐसे प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन होता नहीं है कि भैया तू आजा काम कर रहे तो थोड़ा बहुत काम करना है, और मतलब वो रखता है ना लड़का रख ले एक काम करने के लिए, तो वो जो होता है वो चीज वहां पर हमको देखने को मिलती है, तो वो अनऑर्गेनाइज में आ जाएगा, ठीक है, एक तरीके से। हालांकि वहां पर ऐसा नहीं रहेगा बिल्कुल कि जो इच्छा हो वो कर लो, बट फिर भी वो ऐसा पूरी डॉक्यूमेंटेशन वगैरह, मतलब समझ रहे हो ना क्या कहना चाह रहा हूं मैं, ऐसे कुछ डॉक्यूमेंटेशन वगैरह ऐसा कुछ होता नहीं, ठीक है। फिर It is governed by various acts like Factory Act, Bonus Act, PF Act, Minimum Wages Act. तो अगर हम एक जॉब कर रहे हैं तो ये सारे कंप्लायंसेस नेसेसरी होते हैं, ठीक है। ये minimum wages act, PF act, provident fund, ठीक है, ये सारी की सारी चीजें गवर्न, इट इज मतलब organised sector is governed by all these things. But इसमें ऐसा कुछ नहीं होता, नो एक्ट, ठीक है। आज तू काम करना है तेरे को पैसे मिल गए, कल तू काम करना नहीं आया तुझे पैसे नहीं मिलेंगे, ठीक है, वेरी सिंपल। तो जो, जो हमने देखा था डेली लेबर्स वाला, डेली, डेली वेजेस पे तो रहते हैं जो लेबर्स होते हैं, लेबरर्स होते हैं, वो जनरली यही आते हैं अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर, ठीक है। फिर इसके अंदर गवर्नमेंट रूल्स को स्ट्रिक्टली फॉलो करना पड़ता है, इसके अंदर ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। भाई तो काम तो कोई काम करना है, ठीक है, मान लो मैं कहीं काम करने गया तो मेरे मालिक ने मुझे बहुत जोर से किसी दिन डांट दिया, किस दिन मुझे पैसे ही नहीं दिए, किस दिन मैं पूरा दिन काम करके और जब पैसे लेने का तो उन्होंने मना कर दिया, बोले नहीं चाहिए, नहीं देना पैसा, इस टाइप की चीजें, मतलब एग्जाम्पल दे रहा हूं, ठीक है। तो यहां पर ऐसा कुछ है नहीं कि गवर्नमेंट रूल्स को ज्यादा फॉलो हो रहे हैं। रिन्यूमरेशन, रिन्यूमरेशन मतलब इनको पैसे कब कब मिल रहे हैं, तो इनकी रेगुलर मंथली सैलरी होती है और जनरली इनकी डेली वेजेस होती है कि जिस दिन मैं काम करने गया उस दिन मुझे पैसे मिलेंगे, और आज मान लो किसी दिन या किसी हेल्थ कंडीशन के कारण, किसी इमरजेंसी के कारण मैं काम करने नहीं जा पाया तो मुझे पैसे नहीं मिलेंगे, ठीक है। जॉब सिक्योरिटी यहां पर रहती है, ठीक है, ऐसा नहीं कि चाहे जब कोई तुमको निकाल देगा, बट यहां पर कोई सिक्योरिटी नहीं रहती है। आज मुझे काम की जरूरत है, आज मेरा घर बन गया, कल हमको तो किसी काम की जरूरत नहीं है तो कल हम टाटा बाय बाय कर देंगे सबको, ऐसी चीजें यहाँ पे, ठीक है। वर्किंग आवर्स यहां पर फिक्स है कि भाई नाइन टू फाइव जॉब है तो नाइन टू फाइव जॉब है, छह बजे घर आ जाओगे तुम, ठीक है, मतलब पांच से छह अगर तुमको ट्रैफिक में लग रहा है जो भी लग रहा है तो छह बजे घर आ जाओगे। यहां पर फिक्स नहीं है, यहां पर हो सकता है कि यार आज बस ये एक दीवार बनानी है तो आधे घंटे का काम है, कर दो और निकलो। और मान लो कल के दिन ऐसा काम है भाई पूरी की पूरी बिल्डिंग खड़ी करनी है एक ही दिन में, तो भाई दिन रात लग जाएगी फिर तो, तो ऐसा कुछ फिक्स नहीं है। फिर अगर ओवर टाइम काम किया यहां पर तो भाई ये तो रूल है कि ओवर टाइम काम किया तो ओवर टाइम के पैसे मिलेंगे, ऐसा यहां पर कोई रूल नहीं है, ठीक है, ऐसा यहां पर कोई रूल नहीं है। तो अगर मैंने बोला तो मिल जाएंगे, नहीं बोला तो नहीं मिलेंगे, ठीक है। चलो सैलरी ऑफ वर्कर्स यहां पर प्रिस्क्राइब बाय द गवर्नमेंट होता है और यहां पर कम ही होती है जनरली, है ना, कम ही होती है जनरली, ठीक है। फिर कंट्रीब्यूशन टू प्रोविडेंट फंड, क्या पीएफ में जाता है प्रोविडेंट फंड एक, अभी हमने देखा प्रोविडेंट फंड वही है पीएफ जो अभी हमने देखा ना वो, तो क्या इसमें कंट्रीब्यूशन होता है? तो जी हाँ, ऑर्गेनाइज सेक्टर की तरफ से होता है, इसकी तरफ से नहीं होता है। बहुत सिंपल है ना। तो ऑर्गेनाइज मतलब वही, अब अगर हम देखें कि अच्छा कौन सा है तो ऑर्गेनाइज अच्छा है फॉर श्योर, और अनऑर्गेनाइज अच्छा नहीं है, है ना। तो इसीलिए अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर भी कुछ कुछ ऐसी कुछ कुछ रूल्स की जरूरत तो है, क्योंकि अब यहां पर कुछ ऐसे लॉज वगैरह है नहीं, तो मतलब जिस दिन मुझे काम मिल जाएगा उस दिन मैं काम कर लूंगा, जिस दिन नहीं मिलेगा उस दिन मुझे कोई भी भगा देगा यहां से वहां। तो मुझे भाई अगर मैं अनऑर्गेनाइज सेक्टर में तो थोड़ी सिक्योरिटी तो हो कम से कम, ऐसा तो कि भाई कम से कम मैं भूखा ना रहूं, ठीक है। तो इसके लिए क्या क्या चीजें मेजर्स होने चाहिए, ठीक है, to protect workers in unorganised sector. Farmers should be supported through adequate facilities by timely delivery of agriculture input. तो ये सारी चीजें फार्मर्स के लिए अगर मैं बात करूं तो फार्मर्स के लिए ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फार्मर्स के लिए क्या क्या चीजें होनी चाहिए, सारी फैसिलिटीज को एडिक्वेट टाइम पे मिलना चाहिए। एग्रीकल्चर हो गया, seeds, credit, storage, marketing facilities है सारी। Small scale industry should be supported for providing raw material, ठीक है।
इनको रॉ मटेरियल प्रोवाइड करने के लिए एक से वो होने चाहिए, सपोर्ट्स होने चाहिए। तो ये सारी चीजें हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती हैं। Next, sectors on the basis of ownership. एक second, sectors on the basis of ownership, ownership के बेसिस पे क्या क्या सेक्टर्स है वो देखते हैं हम, है ना। मालिक मा, मतलब कि किसका किस पे क्या अधिकार है उसके हिसाब से क्या क्या सेक्टर्स है। तो हमने सबसे पहले देखा पब्लिक सेक्टर। पब्लिक सेक्टर मतलब पब्लिक की प्रॉपर्टी, है ना, इस तरह समझ सकते हो। तो these are owned by the government, या तो सेंट्रल हो सकता है या स्टेट गवर्नमेंट हो सकती है, ठीक है, बाय द गवर्नमेंट, ठीक है। It aims at social welfare, तो ऑब्वियसली अगर गवर्नमेंट का है तो it will aim at social welfare only. जैसे अगर कोई पब्लिक पार्क है तो वो क्या है कि भाई थोड़ा लिविंग स्टैंडर्ड अच्छा करने के लिए, फिर थोड़ी अच्छी एक अच्छा एक एटमॉस्फेयर प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है। एग्जांपल, तो एग्जांपल के लिए यहाँ पर तुम काफी सारी चीज दे सकते हो, ठीक है। एग्जांपल यहां पर तुम लोगों को देखने को मिल जाएगा। और अगर मैं बात करूं प्राइवेट सेक्टर की, तो प्राइवेट मतलब प्राइवेट है ना, कुछ लोगों ने मिलकर ओन्ड बाय इंडिविजुअल्स और ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स। भाई मेरी दुकान है ये, है ना, मेरी दुकान, माय, तो ये क्या है, प्राइवेट सेक्टर है, ठीक है, पब्लिक वेलफेयर के लिए नहीं है ये, मुझे प्रॉफिट कमाना है इसके लिए, ठीक है, तो ये प्राइवेट सेक्टर में आ गया। या फिर बड़ी बड़ी कंपनीज हो गई, जैसे रिलायंस हो गई, तो रिलायंस क्या है, Reliance comes in private sector, Reliance comes in private sector. हमको पता है मिस्टर चेयरमैन कौन है, जरा कमेंट के अंदर बताओ कि who is the chairperson of Reliance, ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। It aims at profit maximisation, obviously, तो ये ये सोशल वेलफेयर के लिए है ना, ये किसके लिए है, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन के लिए, प्रॉफिट होना चाहिए, ठीक है। और तो तुम बोलोगे भैया प्राइवेट सेक्टर तो ये नहीं, पब्लिक सेक्टर अच्छा है, ऐसा नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। प्राइवेट सेक्टर भी अपनी जगह अच्छा है, पब्लिक सेक्टर भी अपनी जगह अच्छा है, क्योंकि एम्प्लॉयमेंट तो यहां से भी मिलता है भाई। अगर मैं किसी प्राइवेट कंपनी में जॉब कर रहा हूं तो मुझे तो एम्प्लॉयमेंट मिल रही है ना, फिर सारे रूल्स भी हैं गवर्नमेंट के जो फॉलो हो रहे हैं, ऐसा भी नहीं कि जैसे मुझे कभी भी उठा के निकाल दिया, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो यहां पर मुझे एम्प्लॉयमेंट मिल रही है प्रॉपर, ठीक है। तो अब देखो, अब एक सेक्टर होता है जिसको हम बोलते हैं ज्वाइंट सेक्टर। ज्वाइंट सेक्टर की क्या खासियत है, ज्वाइंट, एक सेकंड, यस, ज्वाइंट सेक्टर की क्या खासियत है, ज्वाइंट सेक्टर के अंदर it is owned jointly by government and private individual, ठीक है। या मतलब ये पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर का एक तरीके से तुम देखो तो ऐसा क्लब है, ठीक है, एक तरीके से हमने उनको क्लब कर दिया। तो यहां पर क्या हो रहा है कि it is owned jointly by government and private sector, ठीक है। तो ऐसे मारुति उद्योग, तो अब मारुति उद्योग नाम मारुति समझ में आ रहा है, और ये क्या है, this is a joint sector, ठीक है, दिस इज जॉइंट सेक्टर. और ऐसे ही एक कोऑपरेटिव सेक्टर होता है, ठीक है, वो यहां पर लिखा नहीं है, बट कोऑपरेटिव सेक्टर क्या होता है, जहां पर there are group of people, मतलब पर्टिकुलरली किसी प्राइवेट इंसान की ओनरशिप नहीं है या प्राइवेट ग्रुप ऑफ पीपल की ओनरशिप नहीं है, वो एक कोऑपरेटिव है। जैसे अमूल है, अमूल हमको पता है Anand milk union limited, Amul, ठीक है। तो ये अमूल क्या है, अमूल प्राइवेट सेक्टर भी नहीं है, अमूल पब्लिक सेक्टर भी नहीं है, Amul is a cooperative, Amul is a cooperative. तो ये यहां पर हमको ये भी चीज देखने को मिलती है। तो बेसिक बेसिक यही आउटलाइन है इस चैप्टर की। तो कुल मिला के अगर मैं तुमसे बात करूं तो yes, with this we come to the end of this chapter. बहुत सिंपल चैप्टर है, ज्यादा कुछ है नहीं इसके अंदर, बहुत बेसिक सी चीजें। क्या क्या देखा हमने, क्या क्या देखा, अरे प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी। प्राइमरी मतलब कि मैंने गेहूं कहां से उगाया, सेकेंडरी मतलब उस गेहूं को मैं फैक्ट्री में लाया और फैक्ट्री में मैंने क्या बनाया, उसका बिस्कुट बना दिया। बिस्कुट बनाने के बाद में उसकी जो मार्केटिंग है और जो ट्रांसपोर्टेशन है या फिर जो जो भी जितनी चीजें हैं, पैकिंग हो गई, ठीक है, ये सब के सब चीजें, और जो पैसा मुझे मिला उससे उसको बैंक में स्टोर करने से वहां से वहां तक, सब जगह से लेकर सब जगह तक, वो सब टर्शियरी सेक्टर है ना। फिर हमने देखा on the basis of Different types of employment, ठीक है, तो ऑर्गेनाइज अनऑर्गेनाइज है ना, जहां पे ऑर्गेनाइज्ड है वो डेफिनेटली अच्छा है, अनऑर्गेनाइज में ऐसे कुछ फिक्स नहीं रहता। और फिर on the basis of ownership ये सारी चीजें। बीच में हमने क्या क्या देखा, बीच में हमने क्या क्या देखा, बीच में हमने ये सारी चीजें देखी, कौन कौन सी चीजें देखी, ये देखो मनरेगा देखा, जहां पर हमको रूरल क्या था, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, मतलब कि 100 दिन की जो एम्प्लॉयमेंट होता है एटलीस्ट गारंटीड है, ठीक है। फिर अंडर अनएम्प्लॉयमेंट देखिए हमने, अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है, फिर अंडर एम्प्लॉयमेंट क्या होता है, फिर विजिबल इनविजिबल अंडर एम्प्लॉयमेंट क्या होता है, फिर डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है। ये सबसे ये ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि भाई काम कम है, काम करने वाले ज्यादा है, ठीक है। तो ये जनरली फैमिली बिजनेस में होता है जहां पर इतने लोगों की जरूरत नहीं होती, क्योंकि अल्टीमेटली अगर मैं ऐसा बोलूं कि पैसा तो घर में आ रहा है पूरा का पूरा मिलकर, अगर मतलब बोलूं कि हम सब साथ में मिलकर काम कर रहे हैं, हमारा पूरा परिवार साथ में मिलकर काम कर रहा है, तो भाई काम तो तीन लोगों का है ना। अब तुम अगर छह लोग काम कर रहे हो तो बचे हुए तीन लोग जो काम कर रहे हैं वो अगर कहीं और काम करते तो तुम डबल पैसा कमाते, है ना, समझ रहे हो बात को। तो ये चीज है, डबल नहीं मतलब फिर भी डेफिनेटली ज्यादा ही कमाता है। फिर हमने अलग अलग शेयर देखा in GDP and all. With this we come to the end of this session. I hope you guys really enjoyed it. Make sure कि अगर तुम लोगों ने नोट्स डाउनलोड नहीं तो कर लो, अगर Instagram पे फॉलो नहीं करना मुझे तो मुझे भी फॉलो कर लो, एट कौन PRanay, और अगर तुम लोग ने पढ़ और इनको नहीं किया तो वो भी फॉलो कर लो, साथ में अगर Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया तो वो भी कर लो, और अगर तुमने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो भाई जितने भी माइलस्टोन्स है हमको जितनी जल्दी हो सके सब हिट करना है, तो मेक श्योर कि तुम चैनल को SUBSCRIBE कर लो, बेल आइकन दबा दो, और साथ में ऐसे ही जुड़े रहो, ऐसे ही प्यार बांटते रहो, ऐसे ही प्यार करते रहो इस चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, Jai Hind, Vande Mataram.